हेलो स्टूडन्स आज हम इस छोटे से यूडियो में अगरी कल्चर याने के क्रिशी में कौन कौन सी रिवॉलुशन अभी तक आई है इसके एक्जामपल देखेंगे और इनके रिवॉलुशन के लिए कौन सा परसन रिस्पॉंसिबल है ये भी जरूर देखेंगे क्रिशी में हम ग्रीन रिवॉलुशन के बारे में कौनली जानते हैं लेकिन बाकी और बहुत सारी रिवॉलुशन है जिसके बारे में हमें जानना जरूरी है और इसके उपर एक्जाम में क्वेशन जरूर आते हैं चलिए वीडियो को लाइक जरूर करिए और चैनल करना मत भूलिये तो सबसे पहला रिवालुशन है ब्लैक रिवालुशन ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट के लिए है यह है फिश और horticulture के लिए है और green revolution agriculture food grain specially wheat और rice के लिए है then grain revolution related to fertilizer pink revolution जो है वो prawn, fish, onion, meat और pharma cutels के लिए है protein revolution higher production technology derived second grain revolution के लिए है rainbow revolution fruits के लिए है red revolution meat और tomato के लिए है इसके बाद जो next revolution है वो है round revolution वो पोटाटो के लिए है silver revolution cotton के लिए है sorry silver fiber बोलेंगे हम silver revolution जो है वो है एग और poultry production white milk and dairy product के लिए है और last जो है yellow revolution yellow revolution जो है वो है oil seed, edible oil especially mustard और sunflower के लिए तो ये हमारे अलग-अलग तरह के revolution है अब हम देखेंगे की कोन father है father of green revolution ये मैं स्वामिनातन father of white revolution वर्गिस कुरियन milk man of India वर्गिस कुरियन father of blue revolution डॉक्टर अरुन कृष्णन father of induced labriding प्रफेसर हरिलाल चौदरी father of pink revolution दूर्गेश पतेल father of golden revolution ये है निर्फक तूतेज then father of red revolution विशालतिवारी father of silver revolution इंद्रा गांधी father of yellow revolution साम पिटोरडा and father of brown revolution डॉक्टर हरिलाल चौदरी तो ये अलग अलग फादर है जो green revolution के लिए responsible है भहुत बार इनके उपर green revolution के उपर स्पेशेली एक्जाम में questions objective के पूछे जाते है जरूर याद रखिए धन्यवाद